मेरे पहरे देश्वासियों पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है आम तोर पर कभी जब कोई प्राकुरतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से है पिछले दो महने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खरबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सर्थिक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रत्तेग भरत्सका सजग रहना सतक रहना बहुत आवश्यक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश्वास्यों ने निराश नहीं किया है ये आपके आसिरवात की ताकत है कि हम सम्मिल करके अपने नरधारित लक्षों के तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश्वास्यों से 130 करोड देश्वास्यों से आप सबसे कुछ मांगने आया हूं मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे पैरे देश्वास्यों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाई नहीं सुझा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यन में एक और बात सामने आई है इन देशों में सुरुआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है हाला कि कुछ देश ऐसे भी है जिनों ने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे एक सो तीस करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश है जो विकास के लिए प्रैतने शिल देश है और हम जैसे देश पर करोणा का ये संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ये मानना गलत है और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमूग बातों की आवश्यक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज 130 करोड देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने करतव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकर्मित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संकर्मित होने से बचाएंगे साथियों इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्त बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है सईयम और सईयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशियल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशियल डिस्टंसिंग ये बहुती ज़्यादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और सईयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे सरको पर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ ये सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से ये आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ता तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकलें जीतना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवाओं में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़वार से बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटिजन्स हो साट पैंसट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक गर से बाहर न निकले मैं फिर से आग्रह करता हूँ साट पैंसट से उपर की आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन गर से बाहर न निकले हो सकता है कि वर्तमान पीड़ी पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था लाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न न हो तो भी साल में एक दो भार तो भागे जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू भो करके ये ब्लेक आउट का दिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन मांग रहा हूं ये हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रविवार याने दो दिन के बाद बाइस मार्च को बाइस मार्च रविवार को सुबे साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देशवासियों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाए न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए है उनको तो जाना ही पड़ेगा तो उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जया और हम देखने के लिए भी न जाए सात्यों बाइस मार्ज को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित्मे कर्प्तेव्य पालन के संकल्पगा एक मजबूत प्रतीख होगा बाइस मार्ज को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोतियों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई वा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जनता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुप करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समन में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश वासे हों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कॉरोना जैसी वैश्विक महामारी के ख़राब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूँ साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में सहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए है चाहे डॉक्टर हो दर्सिस हो हस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइन के करमचारी हो सरकारी करमचारी हो पुलीस करमी हो मीडिया करमी हो रेलवे, बस, आटो, रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकते आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रभीवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करे और दन्यवाद अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रभीवार को यहने जन्ता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रभीवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसाशन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पाँच बजे सायरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुँचाए सेवा परमो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देशवास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस माहमारी के लिए प्राथफिट्टा देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि रूटिन चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिली डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवश्यक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवश्यक नहों ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ वबस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमंत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकोनॉमिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैस्टा लिया है ये टास्पोर्स साहरे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिती का आकलन करते हुए निकट भविश में फैसले लेगी है ये टास्पोर्स ये भी सुनिस्षित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाए जाए उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्क, निम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षती पहुँचाए दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्क से भी आगर है कि अगर संभव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाए लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दप्तर न आप आएं आपके घर न आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वाजियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूँ कि देश में दूद्ध, खाने पिने का सामान, दवाईयां, जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्चक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं ये सप्लाइ कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश्वासियों से यागर है कि जरूरी सामान, संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं, वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग, ये कता ही ठिक नहीं है, उसको न करें साथियों, पिछले दो महनों में 130 करोड भारतियों ने, देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है, उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है, भारत के लिए, समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देशवासी अपने कर्तवियों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ, मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अफ्वाओं का वातावरन भी प्यादा होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देश्वास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवश्यक्ता है साथियों हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथिक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर civil society हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवशक है कि वैश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का परवा आ रहा है यह शक्ति उपासना का परवा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवशक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूँगा जन्ता करफ्यू के लिए मैं आग्रह करूँगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद अबचत कर रहा दो लिए एक याफ करदे बाम पहां प्याद